खेलो इंडिया का जो कारक्रम अभी चार जून को प्रारम होने माला है चार जून से तेरा जून ये कारकम चलेगा और जैसे पता है कि इससे पहले दो बार खेलो इंडिया हो चुका है देश के विविन भागों में और इस बार हमारा सो भाग गया है और मैं केंदसरकार प्रधान मंत्री जी और हमारे खेल मंत्री उनका धन्यवादी भी करता हूँ कि इस बार का जो खेलो इंडिया का कारकम उसकी मेज़वानी हमें हरियाना के लोगों को मिली है और हम इसको उनकी मेज़वानी के नाते से वि हमेशा हमारे सामने कुछ न कुछ रखते रहे हैं लेकिन एक खेल जो है ये भी उनका एक ड्रीम मिशन है कि खेल के माध्यम से हम दुनिया में अपना कैसे नाम कमाएं और कैसे अपना स्थान बढ़ाएं और उसमें हम सुभागे शाली है कि हर्याना का योगदान देश के सब प्रांतों में सबसे ज़्यादा इसके अंदर है लेकिन बिदन कंट्री देश के प्रांतों में भले हिम आगे हैं लेकिन इंटरनेशनली जितना देश को आगे बढ़ाना चाहिए उसमें अभी पीछे हैं उसमें हम हर्याना के लोग अपनी जिमारी मान करके और इसको शूरुवात है चार तरिक को इसमें हमरे किंद्रिय ग्रह मंत्री श्री अमिद्शाजी को पदार रहे हैं उनका कारकम फाइनल हो गया है साएकाल साथ वजे के लिए हमने जंता को बलाया है ठीक साड़े साथ वजे कारकम जो है ये शुरू होगा और उस साड़े साथ वजे के कार्कम की शुरुवात में अर लगबक साड़े आठथ हजार तो जो खिलाडी हैं या उनके जो परुंदक जितने भी हैं सात्वे अधिकारी हैं कोच हैं और जो सयोगी हैं वो सब साड़े आठथ हजार के संग के उनकी रहेगी आसपास के जिलों के भी जो खेल प्रेमी लो के लिए इस बार के आयोजन को काईसे ये पिछले दोज़न है उस से भी आगे बढ़ करके भवे इसका आयोजन हो इसके लिए विश्तां है हर प्रकार की यानि है केल के ना तैसे जो फ्रीडिम है इंफा सक्टर है वो तो मैं स्वेम उसका नेक्षिन करके आया हूँ, हर परकार के खेल खेलने के लिए और बहुत अच्छा एक प्रेमिसेज ये तियार किया गया है, न के बल पंच्छुला, बलके इसमें से कुछ खेल, चंडिगर युनिवरस्टी का जो केंपस है, उसमें भी होंगे, कुछ अंबाला में होंगे, शाबाद में होंगे, और दिल्ली में होंगे.